chapter 21 kutaj. इस पाठ से संबंधित line to line explanation already आपको चैनल पर मौजूद मिलेगी। आप उसको पहले पाठ को बेहतरीन तरीके से समझें। पाठ जब आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा तभी प्रश्नों को समझने का फ़ायदा है और उसके उत्तर आप तभी कर पाएंगे। तो इस सेशन में हम इस पाठ से संबंधित जो उसके प्रश्न हैं, टेक्स्ट बुक के जो प्रश्न हैं वो हम यहाँ पर देखेंगे, उनको पढ़ेंगे, समझेंगे और परीक्षाओं में अगर किस तरीके से प्रश्नों को घुमा के पूछा जाता है वो सब कुछ डिस्कस करेंगे। लेकिन इससे पहले आपको पाठ यहाँ पर ज़रूर समझना है और ये आपको चैनल पर मिल जाएगा। आप इसके प्लेलिस्ट को विजिट करें, आपको kutaj के साथ उसके और भी चैप्टर्स जो हैं जो आपके सिलेबस में है टर्म टू से रिलेटेड, वो आपको सब कुछ वहाँ पर मिलेगा। आप सारे चैप्टर्स जो है टर्म टू के लिए प्रिपरेशन करने के लिए आप सारे चैप्टर्स को पहले पढ़ें और समझें ज़रूर, जिससे कि आपको प्रश्न उत्तर सबसे अच्छे तरीके से, बेहतरीन तरीके से समझ में आए। कि अगर आपको अलग क्वेश्चंस भी मिले टेक्स्ट बुक से तो एज it is नहीं आने वाले हैं, जाहिर सी बात है ट्वेल्थ क्लास के एग्ज़ाम है, आपसे क्वेश्चन जो है चैप्टर से ही पूछे जाएंगे, चैप्टर रिलेटेड ही होंगे, लेकिन आपको उनकी तैयारी अच्छे से करनी है कि कोई भी क्वेश्चन आ जाए, एनी क्वेश्चन आ जाए और आपको वो उसके आंसर करने में आप एबल हों। तो यहाँ पर शुरू करते हैं पाठ से संबंधित प्रश्नों को करने की और उनको समझने की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है हमारे सामने कि kutaj को गाढ़े का साथी क्यों कहा गया है। गाढ़े का साथी, गाढ़े यानी कि मुसीबत या फिर परेशानी, मुसीबत या फिर परेशानी। अब लेखक ने पाठ में kutaj जो है उसको गाढ़े का साथी क्यों कहा है। kutaj क्या है वो हमने पढ़ा। kutaj की जो जीवन जिजीविषा शक्ति है, किस तरीके से पहाड़ों में पत्थरों के बीच में, आपको पता है कि किसी भी पेड़ पौधे को एक अच्छी नमी वाली और उपजाऊ ज़मीन चाहिए होती है जिससे वो पनपता है। समय समय पर पानी, सूरज की रोशनी और उसके बाद उसकी देखभाल अच्छी खासी चाहिए होती है, तभी कोई पेड़ या पौधा जो है वो पनपता है, बड़ा होता है और फल देता है। लेकिन kutaj के बारे में पाठ में जिस तरीके से हमें जानकारी दी गई है कि कैसे इसके भिन्न भिन्न नाम हैं और किस तरीके से इसकी जिजीविषा शक्ति यानी जो जीने की इच्छा जो है वो पत्थरों के बीच में भी इसको पनपाती है और जीने की इच्छा होने की वजह से ये अपने जीने के लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनको कहाँ से पत्थरों में भी खोज लाता है, यानी अपने अपने आप को सींचने के लिए किस किस तरीके से गहराई तक इसकी जड़ें जो है पत्थरों, पहाड़ों में, शिलाओं में फैलती हैं, उसके बाद इसे पानी मिलता है और ये पनपता है और उसमें फूल खिलते हैं। तो kutaj की ये जिजीविषा शक्ति है। kutaj के विषय में पाठ में हमें ये सब पढ़ने को मिला है।
जो आपको पाठ को पढ़ाते वक्त, समझाते वक्त अच्छी तरीके से बताया गया है। प्रश्न को यहाँ पर समझना हमें कि कुटज को गाढ़े का साथी क्यों कहा गया है, लेखक ने कुटज के बारे में क्या-क्या बताया है, तो ये गाढ़े का साथी क्यों कहा है और किस लिए कहा है, ये सब तभी भी बताएंगे। तो ये इस तरीके से आपको ये प्रश्न जो है घुमा फिरा के इस तरीके से कई तरीके से पूछ लेते हैं और ले दे के प्रश्न का एक ही मतलब है कि गाढ़े का साथी और कुटज, इन दोनों ही चीज़ों की चर्चा जो है लेखक ने क्यों की है, किस सेंस में की है, किस अर्थ में की है, किस पर्पज से की है। उत्तर है इसका कि इस पाठ में लेखक ने कुटज की विशेषता बताते हुए ये कहा है कि कुटज मुश्किल हालत में भी साथ रहता है। उन्होंने इसका वर्णन इस प्रकार किया है कि जब कालिदास ने अपनी एक रचना लिखी, लिखा है कि जब रामगिरी पर्वत विद्यमान बादलों को यक्ष के द्वारा एक निवेदन भेजा तो वहां के मुश्किल हालातों में भी यक्ष को एक कुटज का वृक्ष दिखा। यानी कि जब उनको पर्वतों में भेजा गया, पर्वतों में रामगिरी पर्वत की बात हो रही है यहाँ पर, उसमें विद्यमान बादलों को यक्ष के द्वारा एक निवेदन भेजा तो वहां के मुश्किल हालातों में भी यक्ष ने जो है वहां पर एक कुटज का वृक्ष देखा। वह वृक्ष ऐसी जगह पर खड़ा था जहां कुछ उग और पनप नहीं सकता था, जो बात अभी हमने आपको बताई। तो कुटज जो है अपनी जो उसकी भूमिका है, यानी जो जिस तरीके का वो रोल प्ले करता है हमारी लाइफ में इस धरती पर, उससे लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलता है। अब जब यक्ष को कुटज वहां पर देखने को मिलता है और ऐसी जगह पर देखने को मिलता है जहां कुछ उग नहीं सकता और ना ही पनप सकता है, यानी मान लो कहीं से वो उग भी गया, पहली बात तो इम्पॉसिबल है, अगर उग भी गया तो वो पनप नहीं पाएगा, यानी बड़ा नहीं हो पाएगा, फल देने लायक नहीं होगा। यक्ष को ये देखकर बड़ी हैरानी हुई। फिर यक्ष ने मेघ को कुटज के फूल चढ़ाकर प्रसन्न किया, इसलिए कुटज को गाढ़े के साथ ही कहा जाना उचित है। यानी किस तरीके से यक्ष ने अपनी परेशानी के समय में कुटज के वृक्ष को देखा और उससे पहली बात तो उनको शिक्षा मिली, दूसरा उस कुटज के वृक्ष से पनपने वाले फूल को उन्होंने मेघों को चढ़ाया और मेघ उनसे खुश हुए और इस तरीके से वो यक्ष के लिए गाढ़े का साथी यानी उनके मुसीबत के समय का साथी बना और इसलिए लेखक ने जो है उनको मुसीबत के समय का साथी कहा है। अब हमने पहले ही चर्चा कर ली कि कुटज जो है उसकी भूमिका कैसी है, जो हमें लेखक ने पाठ के अंतर्गत बताया है कि वो ऐसी जगह पनपता है और किस तरीके से पेड़ पौधों को पानी, सूरज की रोशनी, खाद, अच्छी मिट्टी, उसमें नमी और इस तरीके की सारी चीज़ें चाहिए होती जिससे कि वो पनप सके। लेकिन वो पहाड़ों में और इसी कठोर चट्टानों के बीच में पनपता है, जिसे देखकर तमाम उससे जो जो हमें शिक्षा मिलती है वो पाठ के अंतर्गत हमें लेखक ने बताया है। तो यहाँ पर हमें इसका उत्तर मिल गया कि किस तरीके से यक्ष ने जो है कुटज को एक ऐसी जगह पर पनपते हुए देखा जिसे देखकर शिक्षा मिली उन्हें, बहुत कुछ सीखा उन्होंने कि ऐसी जगह पे ये उगा है, पनपा है, और फिर उन्होंने उसी कुटज के फूल को चढ़ाकर मेघों को प्रसन्न किया जिससे कि वो उनके गाढ़े का यानी मुसीबत का साथी बना। तो ये इस प्रश्न का उत्तर हुआ।
अगला प्रश्न है हमारे पास, नाम क्यों बड़ा है? यानी लेखक ने अब इसकी भी चर्चा की है पाठ में कि नाम जो है वो क्यों बड़ा होता है। कोई कोई चीज़ जो है अपनी भूमिका में इतना मजबूत नहीं होता जितना कि वो अपने नाम से मजबूत होता है, और हर कोई जानता है। अगर आपको ये सामने मैं एक छोटा सा उदाहरण पेश कर दूं, कई बार आप बहुत सारी चीज़ें जो ऐसी हैं अपने लाइफ में ब्रांड की लेते हैं, उनमें वो दम नहीं होता है, लेकिन ब्रांड है, नाम है, नाम चल रहा है, इस वजह से। अब ऐसी ही बात लेखक ने पाठ में उठाई है कि नाम क्यों बड़ा होता है, नाम को इतनी महत्वता क्यों दी जाती है। अब लेखक के अनुसार ये बात में कितना दम है, ये वो इसके बारे में क्या बात बताते हैं, उनकी क्या थिंकिंग है इसके बारे में, उन्होंने जो पाठ में बताया वो हमें इसका उत्तर देना है। यहाँ पर उत्तर इसका ये है कि किसी भी इंसान के जीवन में उसके नाम का बहुत महत्व होता है, क्योंकि उसका नाम ही उस मनुष्य की पहचान बनती है। अगर कोई आपको संबोधित करता है, यानी आपको बुलाता है, पुला-, पुकारता है, बुलाना पुकारना इसको संबोधित करना कहते हैं, तो वह आपका नाम पुकारता है, जिससे हमें पता चलता है कि ये संबोधन हमारे लिए है। तो आप, अ, जो है हम सारी बहुत सारी बुक्स रखी है हमारे सामने, हम कहेंगे वो किताब दीजिए, तो कौन सी किताब दें? फिर आप बोलेंगे हिंदी विषय की दीजिए, विज्ञान विषय की दीजिए, गणित विषय की दीजिए। तभी आप स्पेसिफिकली किसी एक विषय की बुक को पहचानेंगे और उसको उठा के आप देंगे। तो इसलिए नाम का होना बहुत ज़रूरी है, जिससे आपका अपना एक व्यक्तिगत आपकी पहचान बनती है। अगर आपके सामने किसी के रूप, आकार आदि का संक्षिप्त वर्णन भी करे तब भी हम उस इंसान को नहीं पहचान पाते जब तक कि उसके नाम का वर्णन ना हो। कभी-कभी ऐसा होता है कि रास्ते चलते कोई व्यक्ति आपको अचानक मिल जाता है तो हम उसे उसके चेहरे से पहचान तो लेते हैं, लेकिन जब तक उसका नाम याद नहीं आता तब तक आदमी की पहचान अधूरी सी लगती है। समाज में लोग हमें हमारे नाम से जानते हैं, नाम समाज द्वारा स्वीकृत किया हुआ है, इसलिए ये कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति कितना भी सुंदर क्यों ना हो, अगर उसका नाम नहीं है तो उसकी पहचान अधूरी रहती है। यहाँ तक कि हमारे जीवन में और समाज में हमने हर वस्तु और अन्य प्राणियों को भी पहचानने के लिए एक नाम का प्रयोग किया है। उसके नाम के प्रयोग वश ही हमारे अंदर उस प्राणी और वस्तु की एक छवि बन जाती है। हमारे समाज में हर व्यक्ति और वस्तुओं के नाम उसके धर्म, जाति और आकार के आधार पर दिया जाता है। कुट, कुटज और कुटनी शब्दों का विश्लेषण कर उनमें आपसी संबंध स्थापित कीजिए। ये हमारे पास अगला प्रश्न है। तो यहाँ पर ये अगला प्रश्न हमसे पूछा जा रहा है कि कुट, कुटज और कुटनी, ये सब कुटज के ही नाम दिए गए हैं, क्यों दिए गए हैं इसकी हमें चर्चा करनी है, इसके विषय में बताना है कि लेखक ने हमें क्या बताया। इससे पहले एक बार एक सार हम इसका समझ लेते हैं नाम इस प्रश्न का, जहाँ पर लेखक ने कहा कि नाम क्यों बड़ा है। क्यों लेखक यही बोलना चाहते हैं आप में गुणवत्ता कितनी है, यानी आप में कितनी अच्छाइयाँ हैं, बुराइयाँ हैं, डजेंट मैटर आपका नाम क्या है, सबसे पहले व्यक्ति आपको इससे जानेगा। आपका रूप आकार भी आप व्यक्ति जान रहा है, समझ रहा है, लेकिन आपका नाम होना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आपको एक जो है स्पेसिफिकली आपको जाना जाए कि ये आप ही हैं। तो इसलिए हर व्यक्ति का, हर वस्तु का, हर स्थान का नाम होता है, उस नाम से ही उसकी पहचान होती है। तो नाम का होना बहुत ज़रूरी है और नाम से ही आपकी गुणवत्ता तैयार कर ली जाती है। गुण और आपके पास अच्छाइयाँ और बुराइयाँ हैं या नहीं, बाद में देखने वाली बात होती है। फर्स्ट प्रायोरिटी जो है नाम की होती है, इसलिए नाम की महत्वता होती है। तो अगला प्रश्न जो हमारे सामने वो पूछता है कि कुट, कुटज और कुटनी शब्दों का जो विश्लेषण कर उनमें आपसी संबंध स्थापित कीजिए। अब लेखक ने पाठ में हमें कुट, कुटज और कुटनी के विषय में बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से समझाने का प्रयास किया है। सब कुटज के ही रूप हैं, नाम है और किस आधार पर ये अलग-अलग नाम है वो भी बताया है। तो यही चीज़ जो पाठ में है, अब आपको यहाँ पे बोला जा रहा है विश्लेषण करके, यानी इसमें क्या डिफरेंसेस है, क्या समानता है, क्या है, ये सब कुछ ध्यान में रखते हुए सब कुछ बताना है कि इसका ये मतलब है, इसका ये मतलब है, इसका ये मतलब है। कुटज नाम होने के बाद भी ये तीन नाम क्यों है, इनमें क्या समानता है, इसमें क्या बुराई है, इसमें क्या कमी है, हर चीज़ के आधार पर इन सब चीज़ों को चेक करना विश्लेषण करना कहलाता है। तो यहाँ पर उत्तर में आपको यही लिखना होता है जो पाठ में हमें लेखक ने बताया है और उसको अच्छी तरीके से आपको विवरण उसका प्रस्तुत करना होता है। तो अब यहाँ पर बताया जाएगा कुट, कुटज और कुटनी के बारे में। आपने इस पाठ में हजारी प्रसाद जी ने इस जिस विषय को हमारे सामने प्रकाशित करने की कोशिश की है, हजारी प्रसाद जी के अनुसार कुट शब्द के दो अर्थ होते हैं। अब ये पाठ जो हजारी प्रसाद द्वारा लिखा गया है, उन्होंने इस इस पाठ में इस बात की चर्चा की है जिसको हमारे सामने पेश करने की कोशिश की है और ये बताया है कि कुट शब्द के दो अर्थ होते हैं, एक घर होता है और दूसरा घड़ा। जो ये कुट शब्द है इसका अर्थ होता है घर और घड़ा। कुट का अर्थ दो है, घर और घड़ा। इसलिए हजारी प्रसाद जी के आधार पर आधार पर कुटज शब्द का जो अर्थ है वो है घड़े से उत्पन्न होने वाला। तो कुटज जो है वो अगस्त्य मुनि को भी कहा गया है। अब जो कुटज शब्द है वो अगस्त्य मुनि को भी कहा गया है। अगस्त्य मुनि में हमारे मुनियों के बारे में विषय में जहाँ चर्चा होती है वहाँ पे अगस्त्य मुनि के विषय में बहुत सारी चर्चाएं हैं, आप उनके बारे में जान सकते हैं, पढ़ें उनके बारे में पढ़ेंगे तो। तो यहाँ पर हमें जो हजारी प्रसाद जी ने इस पाठ में बताया है कि कुट का मतलब घर और घड़ा होता है, तो उनके अनुसार जो कुटज का अर्थ होता है, अब कुट, कुटज, कुट का अर्थ हो गया घड़ा, जा से अर्थ लिखा जन्म लेने, जन्म, तो घड़े से जन्मा हुआ, घड़े से जन्मा हुआ।
यानी जिसका जन्म घड़े से हुआ हो, घड़े में हुआ हो। कुटज जो है अगस्त्य मुनि के लिए भी प्रयोग किया गया है। विद्वानों का कहना था कि मुनि घड़े से उत्पन्न हुए थे। अब कुट शब्द के दूसरे अर्थ की तरफ चलते हैं। अब पहला अर्थ उन्होंने बता दिया, कुट का अर्थ होता है घर और घड़ा, कुटज का अर्थ हो गया इस तरीके से घड़े से जन्म लेने वाला। और ये प्रयोग जो है अगस्त्य मुनि के लिए किया गया था क्योंकि उनका जन्म जो है वो घड़े से हुआ था। दूसरा अर्थ वो बताते हैं कि कुट शब्द का एक अर्थ बताया घर, तो घर में रह रही कोई दुष्ट स्त्री कुटनी हुई। तो कुट का अर्थ यहाँ पे आपने देखा दो बताया गया है, घर और घड़ा। तो कुटनी शब्द जो है क्या हो गया, क्योंकि ये स्त्रीलिंग शब्द है तो इन्होंने यहाँ पर इसका अर्थ निकाला है कि घर, अगर इसका एक अर्थ घर है तो घर में रह रही कोई दुष्ट स्त्री के लिए कुटनी शब्द का प्रयोग हुआ है। फिर देखा जाए तो कई बिंदु पर ये शब्द जो है परस्पर जुड़े होते हैं और उनके अंदर समानताएं होती हैं। तो इस तरीके से जो है इसके अर्थ ये हो गए। तो कुट, कुटज और कुटनी, इन तीनों का अर्थ जो है लेखक ने इस तरीके से पाठ में हमें एक्सप्लेन किया है, जिसके ये ये अर्थ हैं। अब अगला प्रश्न है हमारे सामने, कुटज किस प्रकार अपनी अपराजय यानी ना हारने वाली जीवनी शक्ति, जीने की शक्ति की घोषणा करता है। यानी कुटज जो है अपनी परफॉर्मेंस ऐसी देता है जहां वो पनपता है, उसको देखकर जो हमें समझ में आती बातें कि उसमें ना हारने वाली क्षमता है और जीने की बहुत ही ललक है, शक्ति है, जिसकी वजह से वो कठोर चट्टानों में, शिलाओं में भी जन्म लेकर जीता है, पनपता है, फूल खिलता है उसमें। तो ये जब हम कुटज में देखते हैं कि शिलाओं के बीच में उग कर किस तरीके से उसमें फूल तक पनपाता है, तो उसमें ना हारने वाली क्षमता है और इतना मोटिवेटेड है वो कि उसमें इतनी जीने की इच्छा दिखती है। हम इतने ज़्यादा सुविधाओं में पले होने के बाद भी कितने डीमोटिवेटेड होते हैं। तो ये चीज़ जो है इसको बताकर लेखक जो है हमें मोटिवेट करते हैं कुटज के माध्यम से, और ये बताते हैं कि आप देख सकते हैं जिसकी देखभाल करने के लिए इतना सुनसान इलाका, ऊंचे पहाड़ों पर, कठोर चट्टानों में, शिलाओं में एक पौधा जन्म लेता है। पहली बात तो पनपना मुश्किल है वहाँ पर, दूसरी बात जब पनप गया है तो फिर वो आगे बढ़ नहीं सकता, फल फूल नहीं सकता, लेकिन वो वो भी करता है, गहरे तक अपनी जड़ों को जमाता है। कहने का अर्थ है कि इसी तरीके से आप किसी भी काम में अपने आप को इतना अंदर तक ले जाइए, यानी उस काम में इतना रम जाइए कि उसके हर एक कण को पहचान जाए, उसकी जानकारी ले ले, जिससे कि आप उसमें विजय हासिल कर लें। कुटज की ये भूमिका है, उससे ये देखने को मिलता है। अब पाठ में लेखक ने हमें ये बताया कुटज की भूमिका कि वो अपराजय है, यानी कि उसमें ना हारने की क्षमता है, यानी वो हारना नहीं चाहता है और जीने की जो लालसा दिखती है उसमें, तभी तो वो पनपता है शिलाओं में भी। तो उसके बारे में हमें बताइए कि यहाँ पर हमें जो है इसकी अपराजय और जीवन शक्ति, अपराजय जीवन शक्ति से क्या समझ में आता है।
इसका उत्तर है कि इस पाठ में जो दर्शाया गया है कि कुटज का पेड़ एक ऐसे माहौल में जिंदा खड़ा है जहाँ किसी भी पेड़ पौधे का जी पाना असंभव है, वहाँ घास तक पैदा नहीं होती है। कुटज वहाँ भी अपने आप को जीवित रखे हुए, सिर्फ जिंदा ही नहीं, इसके साथ फलता फूलता भी है। वह पथरीले पर्वतों में भी अपने लिए जल खोज लेता है। वह ऐसे निर्जन, निर्जन यानी जहाँ जन ना हो, जहाँ लोग ना हो, या फिर सुनसान, वह ऐसे निर्जन स्थानों पर अकेले जीवित रहकर अपने अपराजय होने की, यानी वो नहीं हारा है, ऐसी चीज को यहाँ पर प्रतिबिंब करते हुए हमें अपने आप के जो अंदर उसकी क्षमता है कुटज के अंदर कि वो अपराजित है, यानी उसको कोई हरा नहीं सकता, उसमें इतनी जीवन शक्ति है, जीवन जीने की लालसा है, उसकी घोषणा करते हुए हमें दिखता है वो। अगला प्रश्न हमारे सामने, कुटज हम सभी को क्या उपदेश देता है? यानी जो कुटज है उसकी जो भूमिका है उसके बारे में अभी तक हमने जो जाना कि कुटज किस तरीके से पहाड़ों में, शिलाओं में अपने आप को पनपाता है, तो हमें, हमने ये बेसिक चीज़ जान ली है कि कुटज जो है उसमें कितनी अपराजय की क्षमता है, यानी वो हारना नहीं जानता, वो नहीं हारना चाहता है और उसमें और कठोरता में भी अपने जीवन को तलाश लेता है, पनपता है, फलता फूलता भी है। तो वो क्या उपदेश देता है, हमें क्या जानकारी देता है, शिक्षा देता है, तो ये सारी चीज़ें। अब आपको ये प्रश्न इस तरीके से बदल के दे सकते हैं, तो आपको उत्तर यही देना है। तो आप प्रश्न को समझें कि आखिर इसके तह में जाकर कि इससे पूछा क्या जा रहा है इस प्रश्न के माध्यम से। अब इसका उत्तर है कुटज जो है वो कठिन परिस्थितियों में भी, मतलब कठिन परिस्थितियां क्यों है, ऐसा माहौल बिल्कुल नहीं है, ना तो नरम मिट्टी है उसके पास, ना पानी है, ना खाद है, धूप तो प्रॉपर मिल रही है लेकिन ना देख रेख है, फिर भी वो पनप रहा है, तो वो उसके लिए कठिन परिस्थितियां। मान लीजिए आप पढ़ाई कर रहे हैं, स्कूल में हैं, आपके पास बुक्स भी नहीं है, पेन पेंसिल भी नहीं है, कॉपी किताब भी नहीं है, और आप ड्रेस भी के लिए भी आप परेशान हैं, तो ये चीज़ें नहीं है, तो ये आपकी कठिन परिस्थितियां हैं, आप अरेंज नहीं कर पा रहे, किसी तरीके से अरेंज करके आप अपनी शिक्षा को पूरी कर रहे हैं, तो वो कठिन परिस्थितियां थी कुटज के लिए भी। तो कुटज जो है वो कठिन परिस्थितियों में भी हर यातना को, यानी हर परेशानी को, पीड़ा को झेलते हुए भी जिंदा रहता है, और वह निर्जन पड़ी जमीन पर भी अपने लिए जल और लवण खोज लेता है। जल जब वो तह तक अपनी जड़ों को ले जाता है और वहाँ से शिलाओं के एकदम गहराई में नीचे तल में जाकर जब उसकी जड़ें पहुँचती है तो उसको वहाँ से पानी मिलता है और पोषक तत्व मिलते हैं जिससे वो पनपता है और वहाँ भी फलता फूलता है। कुटज से हमें यही उपदेश मिलता है कि चाहे आपके जीवन में कितनी भी कठिन परिस्थितियाँ आएँ, आपको अपना धैर्य और साहस नहीं खोना चाहिए, हमें धैर्य रखना चाहिए और कठिन परिस्थितियों में भी अपनी मेहनत और ताकत से काम करना चाहिए।
अगला प्रश्न है कि कुटज के जीवन से हमें क्या सीख मिलती है? वही जो हम अभी बाकी प्रश्नों में पढ़ते आ रहे हैं। तो अब प्रश्न आप देख रहे हैं, कई तरह के प्रश्न मिल रहे हैं, लेकिन सबके उत्तर एक ही तरीके से हैं। हमें ये सीख मिलती है कि हमें धैर्य से काम लेना चाहिए और हिम्मत कभी नहीं हारनी चाहिए। विकट यानी कि बहुत ही कठिन परिस्थितियों में भी हमें अपने सामंजस्य को बनाए रखना चाहिए, यानी एडजस्टमेंट पावर को मेंटेन रखना चाहिए। और धीरज पूर्वक यानी कि हमें पेशेंस रखना चाहिए और उस पेशेंस को रखते हुए अपने काम को करते रहना चाहिए। अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए निरंतर यानी कॉन्टिन्यूटी आपके काम में बनी रहनी चाहिए, चाहे जितनी भी परेशानियाँ, ये नहीं परेशानियाँ आई और बहुत लंबे टाइम तक परेशानी टिकी रही तो आपने डिसीजन ले लिया कि छोड़ देते हैं, अब नहीं होने वाला, तो यही हो जाती है रुकावट और यही आपके लक्ष्य को यहाँ पर ख़त्म कर देता है। तो चाहे जितनी भी प्रॉब्लम्स आ जाए, आपको अपना काम निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए, तभी आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो ये सारी सीख जो है हमें कुटज से मिलती है। और जो है सीख क्या देता है कि हमें खुद पर विश्वास रखना चाहिए और किसी भी परिस्थिति में लाचार नहीं होना चाहिए, सदा सर उठाकर जीना चाहिए। मुसीबत के समय बिल्कुल घबराना नहीं चाहिए। हमें हमारी मेहनत और ताकत से जो प्राप्त होता है उसे सहर्ष यानी खुशी के साथ, हमें हमारी मेहनत का जो भी मिल रहा है, आपको लगता है कि आपको बहुत थोड़ा मिल रहा है, बाकियों को उनकी मेहनत के अनुसार बहुत ज़्यादा मिल रहा है, तो आप उस पर ध्यान ना देकर आपकी मेहनत से आपको जो भी थोड़ा ज़्यादा मिल रहा है आप उसे लेते रहें और उसे स्वीकार करें खुशी के साथ और मेहनत करते रहें। वो एक वक्त के बाद उसकी वैल्यू जो है आपको ज़्यादा मिलने लगेगी। तो इस तरीके से हमें ये सारी सीख जो है हमें कुटज से मिलती है। अगला प्रश्न है, कुटज क्या केवल जी रहा है? लेखक ने यह प्रश्न उठाकर किन मानवीय कमजोरियों पर टिप्पणी की है? मानवीय कमजोरियां यानी लोग जो है परिस्थितियों से परेशान हो जाते हैं, डीमोटिवेटेड हो जाते हैं, तो वो मानवीय यानी लोगों की कमजोरियां हैं। तो क्या कुटज पहाड़ में जिंदा है और पनप रहा है, फूल खिल रहा है, लेकिन अकेले है और अपनी मेहनत से, इतनी कड़ी मेहनत से जी रहा है, अकेला है पहाड़ों में, शिलाओं में, तो क्या वो सिर्फ जी रहा है? तो ऐसा एक प्रश्न उठाया है लेखक ने। तो क्या इस, इस प्रश्न से मानवीय जो कमजोरियां हैं वो क्या रिफ्लेक्ट होती हैं, वो हमें यहाँ पर बताना है उत्तर में। तो लेखक जो है मानवीय कमजोरियों पर हमला करता है, यानी मानव लोगों में कमजोरी है कि थोड़ी सी मुसीबत आती है, थोड़ी सी परेशानियां आती है, उसका धैर्य से सामना करने के बजाय तुरंत के तुरंत जो है वो हार महसूस कर लेता है, हार को एक्सेप्ट कर लेता है। तो ये उसकी सबसे बड़ी कमजोरी है। सबसे पहली शिक्षा तो हमने कुटज से यही ली कि हमें हारना नहीं है, कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी अपने आप को हमें मजबूत रखना है और अपना काम करते रहना है। तो मानवीय कमजोरियों पर हमला करते हुए लेखक ने ये सवाल को उठाया है। लेखक के अनुसार कुटज का वृक्ष न केवल जीतता है बल्कि ये साबित करता है कि अगर मनुष्य में जीने की इच्छा है तो वह किसी भी तरह की परिस्थितियों से आसानी से बाहर निकल सकता है। वह अपने आत्मसम्मान और जीने में गर्व दोनों की रक्षा करता है।
यानी वो अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को भी मेंटेन करके रखता है और गर्व से प्राइड है उसका, अपना प्राउड है, वो दोनों की उसकी रक्षा भी करता है। वह किसी से मदद नहीं माँगता बल्कि हिम्मत से हारता है। यानी कि कहने का अर्थ ये है कि कुटज जो है मेहनत करता है और पनपता है, खिलता है, उसमें फूल भी खिलता है। अगर मान लीजिए उसमें फूल नहीं खिलता है, वो एक वक्त के बाद मुरझा भी जाता है, तो उसको इस बात की खुशी है कि उसने मेहनत की, वो एक बार पनपा तो सही, बाद में भले ही कमज़ोर हो गया, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि उसने ज़मीन से पनपना ही नहीं चाहा, अंकुरित होना ही नहीं चाहा। तो इसलिए आप मेहनत ज़रूर करें। ज़रूरी नहीं कि अगर आपको सफलता नहीं मिली है तो आप अपने आप को कमज़ोर ही महसूस करें। आप अपने आप को ऐसे मोटिवेट करें कि जो आपने मेहनत की है, एटलीस्ट आपके अंदर इतनी हिम्मत तो थी कि आपने अपने हिम्मत को मेंटेन रखा, आपने मेहनत भी की। आप नेक्स्ट टाइम फिर से कोशिश करें और थोड़े से अपने जो जज्बा है उसको एक सही राह पर ले चलने के लिए अपने नियम को में थोड़ा बदलाव करें, हो सकता है अगली बार सफलता मिले। तो कुटज हमें यही सिखाता है कि अगर वो नहीं भी पनप पाता या उसमें फूल नहीं भी खिल पाते तो एटलीस्ट उसको ये चीज़ का अच्छा गुड फील होता कि उसने मेहनत की, वो एक बार पनपा तो सही। तो इसलिए हमें कुटज से ये सारी शिक्षा मिलती है। ये प्रश्न उन मनुष्यों पर लक्षित करके किया जाता है कि जो जीवन की थोड़ी सी कठिनाइयों के आगे झुक जाते हैं। उनके पास जीने के लिए कारण नहीं है, बल्कि बस जीने के लिए जीना है। यानी वो फिर उनको ऐसा लगता है उनका जीवन जो है, उनके जीवन में कुछ भी नहीं रह गया है, वो बस खाली जी रहे हैं, वो साँसें ले रहे हैं। तो इस तरीके से वो डीमोटिवेटेड हो जाते हैं, उनके जीवन में कोई मोटिव नहीं रह जाता, कोई लक्ष्य नहीं रह जाता जिसे वो साधने के लिए मेहनत करें। ऐसे लोगों में हिम्मत जीने की ललक नहीं होती। ऐसे लोगों के लिए ये कहा जाता है कि वे मन के हारे हुए हैं। तो इस तरीके से कुटज से हमें ये सारी बातें सीखने को मिलती है। अगला प्रश्न कहता है, लेखक क्यों मानता है कि स्वार्थ से भी बढ़कर जिजीविषा से भी प्रचंड कोई ना कोई शक्ति अवश्य है? उदाहरण सहित उत्तर दीजिए। लेखक एक पॉइंट पे ये बात यहाँ पर पाठकों के सामने लाता है कि पहली बात तो सबसे ऊपर होता है सेल्फिशनेस, अपने बारे में सोचिए। देन आपको जीने की इच्छा, जिजीविषा शक्ति, यानी आपको जीवन खुलकर जीना है, खूब घूमेंगे फिरेंगे, खाएँगे पिएंगे, मेहनत करेंगे और पैसा इकट्ठा करेंगे, जो भी आपका मोटिव हो, आप जो भी जीना मानते हैं, आप अपने आप को खुश रख रहे हैं, वही जीना है। तो जिजीविषा से बढ़कर, यानी पहला पॉइंट सेल्फिशनेस है, फिर आप खुलकर जीना, ये सेकंड पॉइंट है। अब लेखक बोलते हैं कि इन दोनों से ऊपर उठकर भी एक कोई ना कोई शक्ति है, वो कौन है? तो इसका उन्होंने एक जो है ये बात उठाई है इस पाठ में, उसके बारे में यहाँ पे हमें डिस्कस करना है उत्तर में। मनुष्य को उसका स्वार्थ हमेशा उसे गलत रास्तों पर ही ले जाता है। मनुष्य ने अपने स्वार्थवश ही गगनचुंबी इमारतों का निर्माण किया है, यानी अपने स्वार्थ के लिए ही, ज़्यादा से ज़्यादा कमाने के लिए, नाम कमाने के लिए, अपना जो है अपने कंपनीज को ज़्यादा से ज़्यादा एनहेंस करने के लिए, और कई ऐसे स्वार्थ हैं जिसके फ़ायदे सोचते हुए उसने आसमान को छूती हुई, गगनचुंबी मतलब आसमान को छूती हुई इमारतों का निर्माण किया, बड़े पुल बनाए, हवा में उड़ने वाला एक जहाज बनाया। हमारे जीवन में स्वार्थ की कोई सीमा नहीं है। मनुष्य बस अपने जीवन को सरल बनाने के लिए ही अन्य उपकरणों का आविष्कार करता है। उसे दुनिया में अन्य प्राणियों की भी कोई चिंता नहीं रहती है, यानी हर व्यक्ति वो काम कर रहा है जिससे कि उसको फायदा मिल सके। लेकिन ये केवल स्वार्थ और जिजीविषा है जो हमें गलत रास्ते पर ले जाती है। इन दोनों की वजह से ही हम खुद को महत्व देते हैं और समाज को भूल जाते हैं। लेकिन लेखक की नज़रों में स्वार्थ और जिजीविषा से भी बढ़कर एक शक्ति मौजूद है जो हर जातियों का उतना ही कल्याण करती है, यानी हर एक व्यक्ति का कल्याण की भावना उसे महान बनाती है। यह ऐसी उग्रता है जो मनुष्य अपने अहंकार के परे निस्वार्थ और मजबूत बनाती है। कहने का अर्थ है कि लेखक मानता है इससे भी बड़ी जो चीज़ है वो है प्रेम, भाईचारा, जो आदमी को समाज से जोड़ कर रखती है। तो ये सबसे ऊपर मानते हैं वो ये चीज़ को। और ईश्वर में विश्वास, मेहनत, यानी आप जितने भी पॉजिटिव पॉइंट ले सकते हैं वो इन सब चीज़ों से, स्वार्थ से और जिजीविषा शक्ति से ऊपर मानते हैं ये सारी चीज़ें, यानी वो इसको ज़्यादा इम्पोर्टेंट मानते हैं, इसको एक रॉन्ग डिसीजन मानते हैं लेखक। तो लेखक का मानना है कि स्वार्थ और जिजीविषा शक्ति से भी बड़ी चीज़ है जो एग्जिस्ट करती है और वही होना चाहिए लोगों में, वो है स्वार्थ के अलावा, यानी कि प्रेम होना चाहिए लोगों में, भाईचारा होना चाहिए और ईश्वर में विश्वास होना चाहिए, जो लोगों को समाज से जोड़ के रखती है और एक दूसरे को एक दूसरे को जीवन में आगे बढ़ाने का की सोच रखती है। तो इस वजह से लेखक का ये मानना है कि जो स्वार्थ है और जिजीविषा है वो एक लेवल पर ज़रूरी होती है, लेकिन इसकी सीमा होती है और उस सीमा को लांघने पर व्यक्ति जो है वो गलत राह पर चल पड़ता है। अगला प्रश्न है कि कुटज पाठ के आधार पर सिद्ध कीजिए कि दुख और सुख तो मानव के विकल्प हैं। विकल्प यानी ऑप्शन है, ये ऑप्शन है, ऑप्शन है कि आप जो है क्या सिलेक्ट करेंगे।
दुख और सुख जो है वो सब इंसानी मन के ऊपर आधारित है। आप मानोगे तो दुख है और आप मानोगे तो सुख है। तो कुटज पाठ में ये लेखक ने बात समझाने की कोशिश की कैसे, इसका उत्तर हमें ये बताना है कि लेखक के अनुसार दुख और सुख वास्तव में हमारे जीवन का एक वास्तविक अंग होते हैं। या तो दुख होता है या तो सुख होता है, और ये भी हमेशा नहीं रहता और ये भी हमेशा नहीं रहता। ये होता है तो फिर ये आता है और ये होता है तो फिर ये आता है। तो वास्तव में ये हमारे जीवन का एक वास्तविक अंग है। अगर किसी व्यक्ति का दिमाग उसके नियंत्रण में हो और उसकी ज़रूरतें सीमित हों, सीमित, तो वह स्वास्थ्य प्रतीत होता है, स्वस्थ प्रतीत होता है वो। उसे किसी भी प्रकार का कोई विकार नहीं होता, यानी परेशानी नहीं होती, बीमारी नहीं होती, और समाज में उसे खुश कहा जाता है। लेखक एक पॉइंट देते हैं कि वो व्यक्ति जो अपने आप को नियंत्रण में रखना जानता है और जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरतें नहीं होती, इच्छाएँ नहीं होती, वो व्यक्ति हर बीमारी से आज़ाद रहता है, क्योंकि वो टेंशन फ्री है। और सारे दुखों की जो जड़ है वो है टेंशन, आपकी इच्छाएँ पूरी ना होना, आपके दिमाग में आपके पास गाड़ी हो, बंगला हो, पैसा हो, इधर उधर घूम रहे हो, आपका जो मन में आए एक्स वाई जेड आप वो करें, ये सारी आपकी ज़रूरतें हैं, आपकी इच्छाएँ हैं। अब ये पूरी नहीं हो रही, एक पूरी हो गई किसी तरीके से, दो तीन रह गई, या फिर ये दो तीन पूरी हो गई, एक रह गई, तो व्यक्ति हर मोड़ पर कहीं ना कहीं परेशान है। मान लीजिए आपके पास ये चार बेसिक आपने बना रखे कि ये हो जाएगा, आप अपने आप को बहुत ज़्यादा, आप जीवन में आप अपने आप को खुश मानने लगेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। आपकी ये चारों इच्छाएं पूरी हो जाएंगी तो उसके बाद आपकी एक नई इच्छा फिर से पनप जाएगी, ऑटोमेटिकली पनप जाएगी, ये नेचुरली ही आ जाता है। तो आदमी को कोई ना कोई कमी लगी रहती है। तो जिसको ये संतुष्टि कि ठीक है चल रहा है काम, मैं तो इसमें भी खुश हूँ, तो वो व्यक्ति बीमार नहीं है, उसके पास टेंशन नहीं है, वो खुश है, क्योंकि उसे किसी चीज़ की लालसा नहीं है और उसको इस बात की टेंशन नहीं है कि मेरी ये इच्छा पूरी नहीं हुई, मैं ये करना चाहता हूँ, ये पाना चाहता हूँ, ये तो मुझे मिला नहीं। तो जो इन सब चीज़ों को साइड में रखता है वो खुश है। उसके बाद लेखक ये बताते हैं क्योंकि कोई भी उसकी मर्जी के बिना उसे परेशान भी नहीं कर सकता। दूसरा पॉइंट, अगर व्यक्ति दुखी होता है तो कोई अगर उसे परेशान कर रहा है तो आपकी मर्जी के बिना कोई आपको परेशान नहीं कर सकता। मर्जी का मतलब ये है कि अगर आपको कोई परेशान करता है तो आप अपने आप को इस लायक बना के रखें कि वो आपको परेशान ना करे, या तो आप उसकी बातों से अफेक्ट ना हो या फिर आप उसकी गलत बातों का जवाब देने लायक हो। तो इस तरीके से आपको कोई, आप दूसरा व्यक्ति परेशान भी नहीं कर सकता। अगर आप अपनी इच्छाओं पे कंट्रोल करते हो तो आप वैसे ही खुश हो।
और उस व्यक्ति को हमेशा दुख का सामना करना पड़ता है जो हमेशा दूसरों के कहने पर चलता है या जिसका मन स्वयं के बजाय दूसरों के हाथों में। यानी कि जो व्यक्ति दूसरों को देखता है, उसकी नकल करता है कि उसके पास इतना कुछ है, मुझे भी ये चाहिए और मैं उसके जैसा क्यों नहीं हूँ। आप अपनी लाइफ को अपने तरीके से जीजिए। अगर आप दूसरों से कंपेयर करेंगे, कंपैरिजन करेंगे तो आप अपने आप को हमेशा कमतर ही पाएंगे और आप परेशान ही रहेंगे, और परेशान रहेंगे तो दुख तो अपने आप ही आपको दिखेगा। तो जिसका मन जो है स्वयं के बजाय दूसरों के हाथों में हो, आप बहुत सारे डिसीजन भी जो है अपने आप से नहीं ले पाते हैं। आप अपने आप को इतना सक्षम कीजिए, शिक्षित कीजिए कि आपको दूसरों का सहारा ना लेना पड़े या फिर आप दूसरों की चीज़ों को देखकर अपने आप को कमतर ना महसूस करें। तो सब कुछ जो है आपकी शिक्षा जो है आपके आधार है, आपका सोचने विचारने का ढंग, ये सारी चीज़ें आप मैटर करती हैं आपकी लाइफ में कि आप कितना खुश रह पाएंगे और कितना दुखी रह पाएंगे। वह अपनी इच्छा के अनुसार व्यवहार करता है। दरअसल उसका दुख उसके मन की भ्रांति होती है, भ्रांति होती है। यानी ये सब आप जो आपका दुख है वो आपने खुद से बनाया हुआ है या आपके अपने मन का ही भ्रम है। तो वह खुशी अपने मन में पैदा ही नहीं करना चाहता, वह हमेशा दूसरों के हाथों की कठपुतली बनकर रह जाता है। कठपुतली जैसे कि कठपुतली जो है वो दूसरा व्यक्ति ही नचाता है, वह वैसी ही नाचती है। तो जब आप आपके पास सोचने समझने की क्षमता नहीं होगी, आप दूसरों के अनुसार अपने आप को चलाने की कोशिश करेंगे, कंपेयर करेंगे, तो आप दूसरों के हाथों की कठपुतली हो जाएंगे। जो लोग दूसरे लोग करेंगे आप उनको, आप स्वयं को उनसे कंपेयर करोगे, फिर आप अपने जीवन को ट्रबल करोगे और आप दुखी रहोगे और अपने को दुखी महसूस करते रहोगे। तो सुख और दुख जो है ये दो पॉइंट बेसिक पॉइंट है, व्यक्ति के जीवन में रहते ही रहते हैं और ये आपकी सोच पर आधारित होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित गद्यांशों की सप्रसंग व्याख्या करनी है। हालांकि हमने पाठ में ये पंक्तियां जो है आपको समझा दी हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कभी-कभी जो लोग ऊपर से बेहया दिखते हैं उनकी जड़ें काफ़ी गहरी पैठी रहती हैं। ये भी पाषाण की छाती यानी पत्थर की छाती फाड़ कर ना जाने किस अतर गह्वर से अपना भोग्य खींच लाते हैं। अतर गह्वर यानी बहुत ही गहराई से अपना भोग्य यानी भोजन। अब यहाँ पर यही बता रहे हैं इस इन पंक्तियों में कि कभी-कभी जो लोग ऊपर से बेहया दिखते हैं उनकी जड़ें काफ़ी गहरी पैठी होती हैं। अब आप कह सकते हैं कि बहुत सारी मुसीबतें, कोई व्यक्ति डटा हुआ है, कई बार लोग उसको गलत बोलते हैं कि कितना बेशरम है, आ, सब लोग जो है कोई भी इस राह पे नहीं चल रहा है, अकेला एक ही व्यक्ति चल रहा है, तो उसको बहुत लोग पीछे की ओर खींचने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसने अपनी जड़ें काफ़ी गहरी कर ली होती हैं, वो अपने जो है लक्ष्यों को पाने की राह पर ही होता है। वही होता है कुटज, जो कि अकेला शिलाओं में खड़ा होता है, अपनी जड़ों को नीचे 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 ले जाता है और जब वो अंत गहराई में, अंततः नीचे गहराई में एकदम पहुंच जाता है जहां उसे पानी मिलता है, अपना भोग्य मिलता है, वो उसे खींच लाता है, अपने आप को जिंदा रखता है, पनपाता है, फूल खिलते हैं उसमें, और फिर लोग उसकी जो है वाहवाही करते हैं कि कैसे मुश्किलों का सामना करके वो यहाँ पर आज दिख रहा है। तो यही है, आप देखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियाँ हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित निबंध कुटज से लिया गया है। इसमें लेखक कुटज की विशेषता बताते हैं, दूसरी ओर वह ऐसे लोगों की ओर। अब आप ये देख सकते हैं कि यहाँ तक तो ऐसा बेसिक पॉइंट है जो आप हर प्रसंग में लिख सकते हैं, तो इसको आप नोट कर लें और आप स्क्रीनशॉट ले लें, नोट कर लें इसे। तो ये आप बेसिक है, इतना तो आप लिखेंगे ही लिखेंगे हर प्रसंग में इस पाठ से संबंधित जो भी आएगा। दूसरी ओर वो ऐसे लोगों की ओर संकेत करता है जो स्वभाव से बेशर्म होते हैं। तो एक बेसिक, एक कॉमन, एक कॉमन पंक्ति आप कंक्लूजन जो आप एक पैराग्राफ पढ़ के निकालते हैं वो कंक्लूजन निकालिए और उसको एक पंक्ति में यहाँ प्रसंग में लिखिए, जिससे कि आपका प्रसंग जो है बहुत अच्छा बन जाता है। तो प्रसंग आप बेसिक है, ये यहाँ तक लिख लिया और उसके बाद आप एक पूर, ये जो पूरा पैराग्राफ आपको व्याख्या करने के लिए दिया गया उसका एक कंक्लूजन निकालिए और उसको एक पंक्ति में यहाँ पर भी लिख दीजिए प्रसंग में, तो आपका प्रसंग जो है एक नंबर का हो जाएगा। एक नंबर का मतलब कि बहुत ही अच्छा प्रसंग आपका माना जाएगा। लेकिन ये बेशर्मी उसकी विकट परिस्थितियों से लड़ने का परिणाम होती है। तो इस तरीके से वो विकट परिस्थितियों से लड़ने का परिणाम होती है। अब इसकी व्याख्या हमने लिखनी है कि इन पंक्तियों के माध्यम से लेखक कुटज और उन लोगों के बारे में बात करता है जो निराधार यानी बिना किसी आधार के प्रतीत होते हुए दिखते हैं। लेखक कहता है कि कुटज जो है अपने सिर के साथ एक ऐसे वातावरण में खड़ा है जहां अच्छा और अच्छा आश्चर्य होता है। यह पहाड़ों की चट्टानों पर पाया जा सकता है। इसके अलावा वे मौजूदा जल स्रोतों से अपने लिए पानी उपलब्ध कराते हैं। लोगों को इस तरह खड़े होने के उनके स्वभाव को भलाई का उदाहरण क्यों मानना चाहिए? मनोवृत्ति उन प्रतिकूलताओं से लड़ने का परिणाम है। मनोवृत्ति यानी आपकी, आपकी मानसिकता कैसी, आपकी सोच कैसी है, उसके अनुसार जो लड़ने का परिणाम है जो उनके स्वभाव में देखी जा सकती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो जीवन की हर परिस्थिति से लड़ते हैं। लोग इस परिस्थिति को बेहोशी का सबूत मानते हैं। ये प्रकृति उनकी रक्षा करती है और उन्हें दृढ़ रहने में मदद करती है। ऐसे लोग अपना रास्ता खुद ढूंढ लेते हैं। यानी विषम परिस्थितियों में भी जिस तरीके से कुटज जो है वो खड़ा रहता है और ऐसी स्थिति में जो है लोग बहुत ही कोशिश करते हैं जिससे कि आप वो अपने कदम वापस ले लें, लेकिन कुटज जो है हमें जो शिक्षा देता है कि विषम परिस्थितियों में भी किस तरीके से हमें खड़े रहना है डटकर और अपनी जड़ों को और भी ज़्यादा फैलाते रहना है, जिससे कि आप एकदम गहराई तक पहुंचकर जल को लें और अपने आप को पनपाएं और आप में फूल तक खिल सके, यानी कि आप एक अच्छा परिणाम लेके सामने खड़े मिलें। दूसरा यहाँ पर आप देखेंगे कि रूप व्यक्ति सत्य है, नाम समाज सत्य है। रूप जो होता है, रूप आकार, यानी आप कैसे दिखते हैं, कैसा रंग है, कैसा शरीर का आकार है, ये सब ये व्यक्ति सत्य है, यानी ये व्यक्ति को दिखाने वाला सत्य है। नाम जो होता है वो समाज में बनाए रखने का सत्य होता है। समाज में अगर कोई चीज़ घूमती है तो वो आपका नाम है, और जो व्यक्ति आपको पर्सन टू पर्सन लोग एक दूसरे को पहचानते हैं तो वो रूप आकार से। लेकिन अगर समाज में कोई नाम होता है तो वो आ, समाज में अगर कोई चीज़ आपकी आ, जानकारी होती है तो वो आपका नाम होता है। तो इसलिए रूप को व्यक्ति सत्य कहा जा रहा है और नाम को समाज सत्य। नाम उस पद को कहते हैं जिस पर समाज की मुहर लगी होती है। आधुनिक शिक्षित लोग इसे सोशल सेक्शन कहा करते हैं। मेरा मन नाम के लिए व्याकुल है, समाज द्वारा स्वीकृत, इतिहास द्वारा प्रमाणित, समष्टि मानव की चित्त गंगा में स्नात। यानी अब लेखक कह रहे हैं कि जो सोश आजकल के आधुनिक जो लोग हैं वो कहते हैं कि ये जो नाम है वो एक सोशल सेक्शन है, कनेक्शन है एक तरीके से। यानी नाम जो है वो सोशल होने के लिए ज़रूरी है। रूप आकार तो पर्सन टू पर्सन लोग जानते ही हैं, उसी से ही पहचानते हैं। मेरा मन जो है वो नाम के लिए व्याकुल है। लेखक का जो मन है वो नाम के लिए व्याकुल है क्योंकि वो समाज द्वारा स्वीकृत होता है, यानी स्वीकार किया हुआ होता है, और वो इतिहास द्वारा प्रमाणित होता है, यानी वो प्रमाण उसको मिल चुके होते हैं इतिहास के द्वारा। किसको? नाम को। समष्टि मानव यानी संपूर्ण मानव जाति की जो चित्त गंगा है, जो मन है, गंगा रूपी जो मन है उसका, उसमें डूबा हुआ है। तो इस तरीके से अब इसका जो प्रसंग है वो प्रस्तुत पंक्तियाँ हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित निबंध कुटज से लिया गया है। इसमें लेखक कुटज की विशेषता बताते हैं, कॉमन है जो हमने पहले ही बताया। अब आप इसमें से एक कंक्लूजन निकाल कर यहाँ पर लिख सकते हैं कि नाम, लेखक के अनुसार जो है नाम कितना महत्वपूर्ण है वो इस यहाँ पर पैराग्राफ में बताया गया है, जो इस प्रकार है कि फिर व्याख्या आप लिखेंगे। इन पंक्तियों में लेखक नाम की विशेषता का वर्णन करते हैं। जीवन में नाम का बहुत अधिक महत्व होता है। एक व्यक्ति की पहचान उसके नाम से होती है। यदि किसी को रंग आकार के बारे में बताया गया है लेकिन हम उसे पहचान नहीं पाएंगे जब तक इसका कोई नाम नहीं है। नाम ही इंसान की पहचान है। गौर कीजिए कि हर जीव और वस्तु के लिए एक नाम दिया गया है। यह नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि इसका अपना अस्तित्व होता है। इसे पहचानना आसान होना चाहिए। नाम, रूप, गुण, दोष, जाति आदि आदि के आधार पर दिया जाता है। यही कारण है कि हम उसके नाम के बारे में जानते हैं और ये भी समझते हैं कि कौन सा व्यक्तित्व बड़ा है और कौन सा छोटा है। लेखक कहता है कि मेरे मन को नाम का अर्थ मिल सकता है, मैं इसके लिए व्याकुल हो रहा हूँ। यानी जब इसे समाज ने स्वीकार कर लिया तो इसे लोगों के दिल में कैसे जगह मिली। अब लेखक जो है यहाँ पे यही बोल रहे हैं कि जो है वो उनका जो उनके नाम के बारे में जानते हैं और ये भी समझते हैं कि कौन सा व्यक्तित्व बड़ा है और कौन सा छोटा है, ये नाम से हमें पता लगता है। अब लेखक कहते हैं कि मेरा मन जो है, मेरे मन को नाम का अर्थ मिल सकता है, मैं इसके लिए व्याकुल हो रहा हूँ। यानी उनका जो मन है, यानी जो उनका अं-, अंतर है, यानी कि लेखक के अनुसार जो व्यक्ति का व्यक्तित्व होता है, और व्यक्तित्व क्या होता है, उसका व्यवहार, उसके बोलने, रहने, सहने और लोगों से मिलने जुलने का जो तरीका होता है, ओवरऑल उसकी जो पर्सनालिटी है, वो उसकी पहचान होनी चाहिए, ना कि नाम। लेखक कहते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि मेरा जो मन है उसको नाम का अर्थ मिल सकता है, मैं इसके लिए बहुत व्याकुल हो रहा हूँ। यानी कि जब इसे समाज ने स्वीकार कर लिया तो इसे लोगों के दिल में कैसे जगह मिली। अगला है कि रूप की तो बात ही क्या है, बलिहारी है इस मादक शोभा की। मादक शोभा की यानी कि जो आ, अपने रूप आकार से अपने में गुम कर दे, खो जाए जिसमें, ऐसी शोभा। चारों ओर कुपित यमराज के दारुण निश्वास के समान धधकती लू में यह हरा भी है। कुपित यानी कि क्रोधित, यमराज के दारुण, ऐसा लगता है यमराज का प्रकोप हो, ऐसा माहौल है, इतनी धधकती लू में ये हरा भी है और भरा भी है। हरा भी है यानी कि हरा भरा है, और भरा कैसे है, फूल वूल खिले हुए हैं सब। दुर्जन के चित्त से भी अधिक कठोर पाषाण की कारा में रुद्ध अज्ञात जल स्रोत, अज्ञात जल स्रोत यानी वो जल स्रोत जिससे पौधा जो है पनपता है, सींचता है। अज्ञात कैसे कि इतने बड़े बड़े पहाड़ होते हैं, आपने सबने ही देखा है, ना जाने कितनी गहराई में कितनी ऊंचाई में होते हैं सब, कहाँ तक कुटज जो है अपनी जड़ों को फैलाता है, तब जाके उसे जल स्रोत मिलता है और फिर वो पनपता है। तो इतनी मेहनत है उसने कि से बरबस रस खींच कर सरस बना हुआ, सरस यानी सरल सा खड़ा हुआ दिख रहा है। ऐसा लग रहा है सामने एक छोटा सा पौधा ही तो है, इसमें क्या समस्या है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है इस पूरे पैराग्राफ में कुटज की बड़ाई की गई है जो लेखक ने की है। प्रसंग, प्रस्तुत पंक्ति हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित निबंध कुटज से लिया गया है। इसमें लेखक कुटज की विशेषता बताते हैं। व्याख्या है कि लेखक प्रस्तुत पंक्तियों में उनकी सुंदरता के बारे में बात करता है। उनका कहना है कि कुटज देखने में तो बहुत सुंदर है, यदि आप वातावरण को देखते हैं तो चारों ओर भयानक गर्मी है। यानी कैसी गर्मी है, यमराज के क्रोध की तरह, कुपित यमराज। तो कुपित का मतलब क्रोधित यमराज, यमराज जिसको लोग एक डरे हुए सेंस में ही उसका अर्थ लेते हैं। तो चारों ओर भयानक सी गर्मी है, मार डालने वाली गर्मी है। ऐसा लगता है जैसे यमराज सांस ले रहे हों और वो ऐसी लू सी निकल रही है। ये बहुत गर्म है, इसके बाद भी ये झुलसा नहीं है, ये हरियाली से आच्छादित है यानी ढका हुआ है।
इसके साथ ही यह फलदार भी है और इस तरह के पत्थरों के बीच भी अपनी जड़ों के लिए रास्ता बनाता है, सूत्र खोजते हैं। मुझे इस बारे में कोई जानकारी नहीं है कि मैं पत्थर के शैतान व्यक्तियों की तुलना में लेखक हूँ, इसलिए उनका कहना है कि कुटज अपने जीवन के लिए खरीद की स्थिति से भी लड़ता है और सर उठाकर रहता है। नहीं पता कि किस गहराई में जाकर उसने अपनी जड़ों को फैलाया है और अपने लिए जल का स्रोत ढूंढा है और अपने आप को इस तरीके से पनपाया है। और यमराज के क्रोध के समान ऐसा लगता है वो सांस ले रहे हो, ऐसी झुलसा देने वाली गर्मी में भी ये हरा भरा खड़ा है और फलदार बन के खड़ा है। तो ऐसा यहाँ पर कुटज के विषय में लेखक बता रहे हैं। हृदयाना पराजिता, कितना विशाल वह हृदय होगा जो सुख से, दुख से, प्रिय से, अप्रिय से विचलित ना होता होगा। लेखक कहते हैं कि वो दिल कितना बड़ा होता है जो किसी भी सुख से, किसी भी दुख से, किसी भी प्रिय से और अप्रिय से, जो अच्छा लगे और जो ना अच्छा लगे, उससे विचलित नहीं होता, घबराता नहीं, परेशान नहीं होता। वो हृदय कितना बड़ा होता है, वो हृदय जो पराजित नहीं होता है, हारता नहीं है। कुटज को देखकर रोमांच हो जाता है। कहाँ से मिलती है ये अकुतो भया वृत्ति, अपराजित स्वभाव, अविचल जीवन दृष्टि। यानी ले, लेखक कहते हैं कि कुटज में ये बिना भय वाली वृत्ति कहाँ से आई और ये अपराजित ना हारने वाला स्वभाव कहाँ से आया, अविचल जीवन दृष्टि कहाँ से आई। यानी जीवन को जिसको कोई डगमगा ना सका हो उसके सोच से, विचार से, तो ऐसी स्थिति उसमें, ऐसा, ऐसी सोच कैसे आई उसमें। अब यहाँ पर प्रसंग है कि प्रस्तुत पंक्तियाँ हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित निबंध निबंध कुटज से लिया गया है। इसमें लेखक कुटज की विशेषता बताते हैं और उसके साथ आप यहाँ पर एक कॉमन जो अर्थ निकलता है कि लेखक यहाँ पर ये बताते हैं कि कुटज किस तरीके से इसमें इतनी क्षमता है जो वो अपने आप को विषम परिस्थितियों में भी खड़ा रख सकता है और फलदार बना रह सकता है। और फिर उसके बाद आप व्याख्या लिखेंगे। तो एक कॉमन आप कंक्लूजन जो है एक दो लाइनों का जरूर निकालें और प्रसंग में लिखें। लेखक प्रस्तुत पंक्तियों में कुटज की सुंदरता के बारे में बात करता है। उनका कहना है कि कुटज देखने में बहुत सुंदर है। कुटज हम सभी को सिखाता है कि हमें सबसे कठिन परिस्थितियों में भी हार नहीं माननी चाहिए। हमें धैर्यवान और विकट यानी कठिन परिस्थितियों में भी रहना सीखना चाहिए। मुझे अपनी मेहनत और ताकत से काम करना होगा। अगर हम लगातार कोशिश करते हैं तो हम इन महत्वपूर्ण परिस्थितियों को हमारे सामने घुटने टेकने के लिए मजबूर कर सकते हैं। निष्पक्ष यानी बिना किसी पक्ष के स्थिति में गुजरता हुआ व्यक्ति सोने की तरह चमकता है। यानी किसी भी पक्ष का सहारा मत लो, आपको जो जैसा लगता है आप उस राह से गुजरिए और ऐसे व्यक्ति जो है वो सोने की तरह बाद में चमकते हैं, जो भयानक परिस्थितियों से भी ग्रस्त होकर फिर उसे कोई नहीं गिरा सकता। यानी जो भयानक से भयानक परिस्थितियों का भी सामना कर ले।
उसे फिर कोई नहीं हरा सकता। तो इस तरीके से यहाँ पर कुटज पाठ का ओवरऑल कंक्लूजन एक तरीके से हमने इन सारे प्रश्न उत्तरों को समझ के ले लिया है। आप पाठ को भी एक बार ज़रूर समझें, पाठ बहुत बेहतरीन है, आपको खुद बच्चों को भी बहुत ही मोटिवेशन मिलेगा। इसी के लिए आपको आपके सिलेबस में जोड़ा गया, आपके पाठ्यक्रम में रखा गया है ये सब, ये पाठ। तो इस तरीके से प्रश्न उत्तरों को हमने यहाँ पर समझने की, एक बेहतरीन तरीके से समझने की कोशिश की है। अगर आपको वीडियो हेल्प करता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करने की कोशिश।